कितना सॉफ्ट Dhokla बना है, जाली भी एकदम परफेक्ट है और सबसे बड़ी बात, मोड़ने पे Dhokla टूट भी नहीं रहा है। ऐसा ही सॉफ्ट Dhokla आप भी बना पाओगे अगर आप मेरी दी गई टिप्स को फॉलो करोगे। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेनू, स्वागत है आपका मेरी किचन में। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक बोल में वन थर्ड कप धुली Urad की दाल ली है और वन थर्ड कप मैंने soyabean ki daal ली है। इस दाल को मैं आपको हाथ में लेकर दिखाती हूँ। ये दाल आपको मार्केट में आसानी से मिल जाती है। इस दाल को हम लोबिया की दाल या चवली की दाल भी बोलते हैं। मैंने यहाँ पे मेजरिंग कप का यूज़ किया है। आप घर में कोई भी कटोरी ले सकते हो, लेकिन आपको दोनों की मात्रा इक्वल रखनी है। दोनों दालों को अच्छे से धोकर मैं कम से कम चार घंटे के लिए इसको भिगो के रख दूँगी। आपको इन दाल को कम से कम चार घंटे तो भिगो के रखना ही है। चार घंटे हो गए हैं। अब इस दाल को मिक्सर जार में डालकर अच्छे से पीस लूँगी और मुझे कम से कम पानी का यूज़ करना है और दाल को बिल्कुल बारीक पीसना है। ध्यान रखें, दाल को पीसते समय पानी को थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। ये देखिए, दाल एकदम बारीक पिस गई है। अब मुझे इसको फेंटना है। इस दाल को मैं तब तक फेंटूंगी, एक तो इसका कलर चेंज हो जाए तब तक, और दूसरा मुझे ये हल्की महसूस होने लगेगी तब तक। जब तक हम दाल फेंटते हैं, इस बीच हम स्टीमर में पानी डालकर उसको गर्म होने के लिए रख देते हैं, क्योंकि उसको भी गर्म होने में पाँच से सात मिनट का टाइम जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने स्टीमर को गैस पे रख दिया है और मैंने वही वाला स्टीमर लिया है जिसमें मैं इडली बनाती हूँ। आप भी वही बर्तन यूज़ करना जिसमें आप इडली बनाते हो। और अब एक गिलास पानी डालकर इसको ढककर पानी के उबलने का इंतज़ार करेंगे। स्टीमर को ढककर रख देते हैं और जब तक अपने ढोकले का बैटर भी रेडी कर लेते हैं। ये देखिए, बैटर एकदम परफेक्ट है, जैसे ढोकले के लिए होना चाहिए। अब मैं इसमें डालूँगी बारीक कटी हुई हाफ कप मेथी। अब डालेंगे इसमें हाफ टी स्पून नमक। मैंने इसके अंदर बारीक कटी हुई हरी मिर्च और अदरक भी डाला है। अब इसमें डालेंगे वन एट टी स्पून हींग। यहाँ पे आपको हींग को डालना ज़रूरी है। थ्री टीस्पून इसके अंदर मैं ऑयल डालूँगी। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है, आप भी वही डालना। और लास्ट में डालूँगी मैं हाफ टी स्पून इनो, और इनो को एक्टिवेट करने के लिए डालूँगी मैं हाफ टी स्पून पानी और इस बैटर को अच्छे से मिला देंगे। फ्रेंड्स, इनो का पैकेट हमेशा आपका नया होना चाहिए, नहीं तो ढोकले हमारे बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेथी ना पसंद हो या आपको किसी सीज़न में मेथी ना मिल रही हो तो आप पालक भी डाल सकते हैं। अब इन चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे ताकि नमक और जो बाकी मसाले हैं वो अच्छे से मिल जाए सारे बैटर में। इनो डालने के बाद हमें बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, तुरंत ही इस बैटर को मोल्ड में डालना है। फ्रेंड्स, मेरे पास इस तरह के मोल्ड हैं, मैंने इनको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। मैं इसमें Dhokla बनाऊंगी। अगर आपके पास ये ना हो तो आप जिसमें हम इडली बनाते हैं उसमें बना सकते हो। आपको उनको भी ऑयल से ग्रीस करना होगा।
ये देखिए, मैंने सारे बैटर को मोल्ड में डाल लिया है। मेरे पास ये छः ही मोल्ड थे। बाकी ढोकले मैं इडली के मोल्ड में ही बनाऊँगी। मैंने उनको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। बैटर डाल के मोल्ड को एक बार टैप कर लेंगे ताकि जो इसके अंदर एयर है वो निकल जाए और फिर इनको हम स्टीम होने के लिए रख देंगे। पानी हमारा अच्छे से उबल गया है। अब इन dhoklo को स्टीम कर लेते हैं और ये 12 मिनट के लिए स्टीम होंगे और इनको फुल फ्लेम पर स्टीम करना है। फ्रेंड्स 12 मिनट हो गए हैं, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब मैं स्टीमर के ठंडा होने का वेट करूँगी। स्टीमर ठंडा हो गया, अब मैं इसको खोलती हूँ। ये देखिए, हमारे ढोकले कितने बढ़िया और सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं। फ्रेंड्स, इसमें टाइमिंग का बड़ा इसमें इंपॉर्टेंट रोल है। अगर आप 12 या 13 मिनट से एक्स्ट्रा रखेंगे तो ढोकले हार्ड हो जाएँगे, एकदम सॉफ्ट नहीं बनेंगे।
फ्रेंड्स, इन dhoklo का एक तड़का भी होता है, उसको भी तैयार कर लेते हैं। मैंने एक तड़के वाले पैन में थ्री टेबल स्पून ऑयल लिया है। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है।
ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तब इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून राई, छोटी वाली, हाफ टी स्पून जीरा, इसको चटकने देंगे। फिर डालेंगे इसमें हाफ टी स्पून हींग। हींग को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आठ दस पत्ते हम करी पत्ते के भी डालेंगे। ये देखिए तड़का हमारा तैयार है। इस तड़के को मैं ढोकले के ऊपर डालूँगी, थोड़ा थोड़ा डालूँगी और गार्निशिंग के लिए डालूँगी मैं थोड़ा सा हरा धनिया, जिसको मैंने बारीक काट लिया है। इन dhoklo को आप हरी चटनी के साथ सर्व करें। फ्रेंड्स, इन dhoklo को आप लहसुन की चटनी के साथ खाओगे तो आपको और टेस्टी लगेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे फिर एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक हैप्पी कुकिंग।